दोस्तों आज मैं आप लोगों को इलेक्ट्रिक ओवरहेड ट्रेवलिंग crane का बेसिक नॉलेज के बारे में बताऊंगा। जो जो पॉइंट मैं बताऊंगा अगर आप अच्छा से फॉलो करते हैं तो जब आप किसी कंपनी में या इंडस्ट्रियल में इंटरव्यू देने जाइएगा तो बहुत आसान तरीका से आंसर दे सकते हैं। जब आप कोई भी इंटरव्यू देते हैं तो ज़्यादातर देखिएगा बेसिक नॉलेज के बारे में क्वेश्चन पूछता है। तो जब आप इलेक्ट्रिक ओवरहेड ट्रेवलिंग crane में काम कीजिएगा तो जो बेसिक नॉलेज है वो कहाँ से स्टार्ट होता है कि जो आपका डीएसएल सप्लाई रहता है, यहाँ पे आपका करंट कलेक्टर लगा हुआ रहता है और प्रैक्टिकल में हम लोग ज़्यादातर क्या बोलते हैं, पावर कलेक्टर बोलते हैं। वहीं से आपका बेसिक नॉलेज जो है स्टार्ट होता है। तो इसके बाद आपको क्या देखना है, सबसे पहले कि जो आपका इलेक्ट्रिक overhead crane है इसमें जो कंट्रोल सप्लाई है यानी कि कंट्रोल वायरिंग है वो कितना वोल्ट का है। ज़्यादातर आप पॉइंट टू पॉइंट मिला के प्रैक्टिकल में चेक कीजिएगा तभी आपको नॉलेज जो है एकदम बेटर होगा। और अगर आप प्रैक्टिकल में नहीं देखते हैं और नहीं चेक करते हैं तो नॉलेज बनना बहुत ही मुश्किल है। अभी जो आपको इलेक्ट्रिक overhead crane है इसको हम लोग शॉर्ट फॉर्म में eot crane बोलते हैं। और आज मैं आप लोगों को एक टन से लेके हंड्रेड टन crane के बारे में बताऊंगा। इससे क्या होगा, जब आप किसी को समझाइएगा या कोई प्लांट में जाके इंटरव्यू दीजिएगा तो आपको कुछ भी दिक्कत नहीं होगा। और ज़्यादातर मेरा जितना सारा फ्रेंड है यही कमेंट ज़्यादा करता है कि आपका वीडियो देख के जाने के बाद इंटरव्यू अच्छा होता है। जब आप एक सिंगल गर्डर का या डबल गर्डर का crane में काम कीजिएगा तो बहुत ही डिफरेंट टाइप का आपको कंट्रोल वायरिंग देखने के लिए मिलेगा। इसमें जैसे जो कंट्रोल ट्रांसफार्मर रहता है इसमें आपको किस तरह से देखना है कि जो आपका कंट्रोल ट्रांसफार्मर है इसका प्राइमरी साइड में कितना वोल्ट इन हुआ है ना, 415 वोल्ट इन हुआ। और ये जो आपका कंट्रोल ट्रांसफार्मर है ये स्टेप डाउन ट्रांसफार्मर है, तो इसका सेकेंडरी साइड से 110 वोल्ट आउट हो रहा है। ज़्यादातर crane में आपको यही देखने के लिए मिलेगा। इसके बाद आ जाता है कि कुछ कुछ crane में अलग अलग टाइप से आपको वायरिंग देखने के लिए मिलेगा, जैसे 220 वोल्ट और 415 वोल्ट। तो इसमें क्या आ जाएगा कि सिंगल गर्डर का crane है या डबल गर्डर का crane है।
जैसे एक टन से लेकर पाँच टन तक का crane में कुछ कुछ अलग टाइप से देखने के लिए मिलेगा, पाँच टन से लेकर दस टन का crane में और कुछ देखने के लिए मिलेगा, और दस टन से लेकर सौ टन का जब crane हो जाएगा तो और कुछ देखने के लिए मिलेगा। अगर आपके पास एक टन से लेके सौ टन का crane है तो मैं जिस तरह से आप लोगों को बता रहा हूँ एक बार मिला के देखिएगा, बहुत ही अलग अलग चीज़ आपको देखने के लिए मिलेगा। ये दोस्तों हो गया एक कंट्रोल सप्लाई के बारे में। इसके बाद आ जाता है पावर सप्लाई। पावर सप्लाई में आपको क्या क्या देखने के लिए मिलेगा ना, हमारा जो मोटर घूम रहा है ये एसी सप्लाई से चल रहा है या डीसी सप्लाई से चल रहा है। एक एग्जाम्पल के लिए जो आपका एसी रहता है ज़्यादातर eot crane में आपको स्लिप रिंग मोटर देखने के लिए मिलता है, तो स्लिप रिंग मोटर आपका एसी सप्लाई से चलता है। और जो आपका पावर का कॉन्ट्रैक्टर रहता है ये ज़्यादातर आपका थ्री फेज मतलब थ्री पोल का आपको देखने के लिए मिलेगा। लेकिन कुछ कुछ ऐसा भी crane है जिसमें आपको three phase, two phase, single phase हर चीज़ देखने के लिए मिलेगा। और डीसी का, डीसी ज़्यादातर आपको प्रैक्टिकल में क्या देखने के लिए मिलेगा कि इलेक्ट्रिक overhead crane में जो आपका मैग्नेट पैनल रहता है इसमें आपको डीसी देखने के लिए मिलेगा और डीसी कॉन्ट्रैक्टर देखने के लिए मिलेगा। अभी ये हो गया आपका पावर सप्लाई के बारे में। तो जो आपका कॉन्ट्रैक्टर लगा हुआ रहता है, जब तक आप एक बार प्रैक्टिकल में मिला के नहीं देखिएगा तब तक आपके अंदर में डाउट बना हुआ रहेगा। अभी देखना किस तरह से है ना, जब आप प्रैक्टिकल में इलेक्ट्रिक overhead crane में मेंटेनेंस कीजिएगा उसी टाइम बहुत ही बारीकी से एक एक पॉइंट आपको फॉलो करना है, तभी क्या होगा जो आपका eot crane का बेसिक नॉलेज है वो आपका अच्छा बनेगा। इसके बाद आ जाता है आपका स्लिप रिंग मोटर। तो स्लिप रिंग मोटर में जो आपका नेम प्लेट रहता है तो नेम प्लेट को एक बार आपको अच्छा से पढ़ना है। क्या पढ़ना है ना, देखिएगा जो आपका स्लिप रिंग मोटर का नेम प्लेट है इसमें यू वी डब्ल्यू, ये हमारा कौन सा कनेक्शन हुआ, डेल्टा कनेक्शन। तो इसमें हम लोग ज़्यादातर कौन सा सप्लाई देते हैं ना, आर वाई बी सप्लाई देते हैं। और ये किसमें देते हैं ना, स्टेटर में देते हैं। और जो आपका रोटर रहता है के एल एम, इसमें आपको क्या देखने के लिए मिलेगा ना, स्टार कनेक्शन। इसका जो के एल एम है मोटर टर्मिनल से आ रहा है, इसका कनेक्शन कहाँ पे करते हैं ना, रेजिस्टेंस बॉक्स में करते हैं।
और इसके बाद आ जाता है कि जो आपका स्लिप रिंग मोटर है, तो ये जो D E F resistance box में आप कनेक्शन कर रहे हैं, तो उससे पहले जब आप स्लिप रिंग मोटर का नेम प्लेट को अच्छा से पढ़िएगा तो आपको देखना है कि इस जगह में आपका 280 वोल्ट रोटर वोल्टेज है या 115 वोल्ट है या दूसरा कुछ है। तो प्रैक्टिकल में मिला के देखिएगा, जब आप इंटरव्यू दीजिएगा एक एक पॉइंट को आप बारीकी से समझा सकते हैं। और अगर आप अच्छा से पहले से ही तैयार करके नहीं रखते हैं, बहुत ही बारीकी से नहीं देखते हैं, तभी क्या होगा, आपके अंदर में डाउट बना हुआ रहेगा। इसके बाद आ जाता है कि जो आपका एक स्लिप रिंग मोटर है इसको चेक किस तरह से करेंगे। तो ज़्यादातर देखिएगा स्लिप रिंग मोटर का हम लोग नमक पानी से चेक करते हैं और इसके ऊपर बहुत ही डिटेल्स में ऑलरेडी हमने वीडियो अपलोड करके रखे हैं और उस वीडियो को अगर देखे हैं तब तो आपको कुछ भी दिक्कत नहीं है। तो ज़्यादातर क्या होता है कि बहुत सा फ्रेंड को बहुत कुछ डाउट रहता है कि eot crane में बेसिक नॉलेज क्या होता है और किस तरह से हम लोगों को बनाना है। इसके साथ आ जाता है दोस्तों कि crane में जो स्लिप रिंग मोटर लगाते हैं वो किस लिए लगाते हैं, किस कारण से लगाते हैं, तो इसके ऊपर भी आपको डिटेल्स वीडियो मिल जाएगा। तो जब आप एक एक वीडियो को बहुत ही बारीकी से देखिएगा तो देखिएगा आपके मन में ज़्यादातर कोई भी क्वेश्चन नहीं आएगा और आपके मन में क्या फीलिंग आएगा कि और कुछ देख लेता हूँ और कुछ देख लेता हूँ। जब बारीकी से बहुत ही अच्छा से देखिएगा तब क्या होगा, आपका जो नॉलेज बनेगा वो बहुत ही अच्छा बनेगा। ये हम एक यूट्यूब चैनल का वीडियो बना रहे हैं, इसीलिए बहुत ही लॉन्ग वीडियो नहीं बनाते हैं, बस 15 मिनट के अंदर मैं कोशिश करता हूँ कि कंप्लीट हो जाए। और अगर आप ऑनलाइन क्लास ज्वाइनिंग करते हैं तो जितना सारा पॉइंट मैं लिख के रखा हूँ एकदम बारीकी से पॉइंट टू पॉइंट में हर चीज़ के बारे में बता देता हूँ। तब क्या होता है, आपके अंदर में कुछ डाउट भी नहीं रहता है और जो जो डाउट रहता है आप आराम से हमसे क्वेश्चन पूछ सकते हैं, क्योंकि ऑलरेडी आपका लाइव क्लास होता है और ये क्लास गूगल मीट एप्लीकेशन में चलता है और कोई भी एक्स वाई जेड कितनों भी कम से कम पेमेंट रहे, हर फ्रेंड ऑनलाइन क्लास ज्वाइनिंग कर सकता है। इसके बाद आ जाता है रेजिस्टेंस बॉक्स। तो रेजिस्टेंस बॉक्स का काम क्या है और रेजिस्टेंस बॉक्स को चेक किस तरह से करते हैं और रेजिस्टेंस बॉक्स हम लोग इलेक्ट्रिक overhead crane में क्यों लगाते हैं। इसके बाद आ जाता है मास्टर कंट्रोल का बारे में कि जो आपका मास्टर कंट्रोलर रहता है तो फोर बाई सिक्स क्या होता है, थ्री बाई फोर क्या होता है, फोर बाई नाइन क्या होता है। इसके ऊपर भी हमने डिटेल्स वीडियो बना के समझाया है।
तो एक एक वीडियो को जब अच्छा से फॉलो कीजिएगा तभी आपका जो बेसिक नॉलेज है वो बहुत अच्छा बन जाएगा। कोई भी क्वेश्चन करेगा तो बहुत आसान तरीके से आप जवाब दे सकते हैं। जैसे कुछ कुछ क्वेश्चन के बारे में भी इस वीडियो में हमने बता देंगे, तब क्या होगा और आपके मन में डाउट जो है वो क्लियर हो जाएगा। ज़्यादातर किस टाइप से क्वेश्चन पूछता है कि स्लिप रिंग मोटर में जो आपका स्टेटर रहता है वो हमारा डेल्टा कनेक्शन रहता है या स्टार कनेक्शन रहता है। सेम टू सेम रोटर के बारे में भी क्वेश्चन पूछता है। तो ये जो स्लिप रिंग मोटर है इलेक्ट्रिक ओवरहेड crane में क्यों लगाते हैं, अगर दूसरा कोई three phase squirrel cage induction motor लगा देंगे तब क्या दिक्कत होगा। जो जो crane में वीएफडी लगा हुआ रहता है वो किस लिए लगाते हैं, इसी टाइप का ज़्यादातर आपको क्वेश्चन पूछेगा। इसके बाद आ जाता है कि जो आप स्लिप रिंग मोटर में काम किए एक्स वाई जेड किसी भी कंपनी में, वो कितना टन का crane था, मेन हॉस्ट में कितना किलोवाट का मोटर था और एलटी में कितना का था और सीटी में कितना का था। तो जब आप अच्छा से बारीकी से देख के रखिएगा और एक एक नेम प्लेट को कॉपी पेन लेके लिख के रखिएगा, तभी क्या होगा, इंटरव्यू में जब आपसे क्वेश्चन पूछेगा तो बहुत ही आराम से धीरे धीरे आप बोल सकते हैं। जब आप इंटरव्यू दीजिएगा, जो जो क्वेश्चन पूछेगा, क्वेश्चन पूछने के बाद अगर आपने नॉलेज बना के रखे हैं तो आपके अंदर से एक खुशी महसूस होगा और जवाब देने में कुछ भी दिक्कत नहीं होगा। तो इसके बाद आ जाता है कि मास्टर कंट्रोलर के अंदर में जो किट रहता है, एक एक किट का आपको नॉलेज बनाना है। जैसे एक आपका न्यूट्रल किट रहता है कि मास्टर कंट्रोलर जो आपका जीरो पोजीशन में होता है। इसके बाद रिवर्स साइड का किट रहता है, फॉरवर्ड साइड का किट रहता है, रेजिस्टेंस वन कॉन्ट्रैक्टर का किट रहता है, resistance two, resistance three, resistance four, resistance five, resistance six. जो जो पॉइंट मैं बता रहा हूँ सेम टू सेम आपको इलेक्ट्रिक ओवरहेड ट्रैवलिंग crane में देखने के लिए मिलेगा और आप प्रैक्टिकल में जब मिला के देख लीजिएगा तो सारा नॉलेज आपको बन जाएगा। इसके बाद आ जाता है eot crane में कौन कौन सा लिमिट स्विच रहता है और ये लिमिट स्विच का काम क्या है। तो rotary limit switch, lever type limit switch, gravity limit switch. तो ज़्यादातर आपको रोटरी लिमिट स्विच किस में मिलेगा, मेन हॉस्ट और एक्सिलरी हॉस्ट में। जो आपका लीवर टाइप लिमिट स्विच है ये आपको एलटी और सीटी में देखने के लिए मिलेगा। और जो आपका ग्रेविटी लिमिट स्विच है वो आपको किस में मिलेगा ना, मेन हॉस्ट और एक्सिलरी हॉस्ट। तो जो आपका रोटरी लिमिट स्विच है, लीवर टाइप लिमिट स्विच है और ग्रेविटी लिमिट स्विच है, तो जब आप प्रैक्टिकल में मिला के देखिएगा ऑटोमेटिक आपको इसका काम के बारे में पता चल जाएगा। और इसके ऊपर भी डिटेल्स वीडियो हमने बना के रख दिए हैं।
आप जैसे ही सर्च करिएगा eot crane limit switch technician Tapan, तुरंत आपके पास हमारा जितना सारा ये लिमिट स्विच के बारे में वीडियो है आपके पास आ जाएगा। इसके बाद आ जाता है कि जब आप प्रैक्टिकल में काम कीजिएगा तो एक टन से लेके सौ टन का crane तक कौन कौन सा eot crane में पैनल आपको देखने के लिए मिलेगा। इसमें आ जाता है main hoist, auxiliary hoist, long travel, cross travel, protective panel, magnet panel, DC brake panel और ग्रैब बकेट पैनल। बहुत ही आसान तरीके से आपका बेसिक नॉलेज ऑलरेडी बन जाएगा। तो इस वीडियो को अगर आप अच्छा से देखे हैं और अच्छा से फॉलो किए हैं तभी आपका बेसिक नॉलेज अच्छा बनेगा। इंटरव्यू देने में आपको कुछ दिक्कत नहीं होगा और बहुत आसान तरीके से आप समझा सकते हैं। आज के वीडियो के लिए इतना ही। नमस्कार, जय हिंद।